sitapur में तहसील सिधौली क्षेत्र का रावत ब्रिकफील्ड उस समय सुर्खियों में आ गया जब सोशल media पर एक मैसेज तेजी से viral हुआ कि रावत ब्रिकफील्ड के मैनेजर ने मजदूरों को बंधक बना लिया है। हालांकि भट्टे पर काम कर रहे मजदूर इस बात से इनकार कर रहे हैं कि उन्हें बंधक बनाया गया, लेकिन उन्हें काम करने के बदले मजदूरी नहीं मिल पा रही है। इसके पीछे सच्चाई क्या है, इसे समझने के लिए आइए पहले मोहम्मद अंसारी सहित मजदूरों को सुन लेते हैं।
अंसारी रावत भट्टा में।
अच्छा।
भट्टा पे खुराकी मिल रहा है।
खुराकी मिल रहा है।
हाँ, हम लोग अब वही 15 दिन से हम लोग को लाया था वही ठेकेदार जो है बजना।
भाई ना।
हाँ, ना यहाँ पर दिक्कत नहीं है, दिक्कत यही है कि वो पैसा उठा के ले गया और हम लोग को मतलब घर भेजने वाला था पैसा, वो पैसा नहीं मिला। परिवार को बंधक नहीं किया, मतलब वो पैसा उठाया ना, इसीलिए मतलब वैसा बोला था।
हाँ,
हम पैसा हम लोग को यहाँ खाने के लिए मिल रहा है, घर में पैसा का जरूरत है, घर भेजने के लिए पैसा नहीं मिला। हाँ, वो तो मैनेजर साहब जान रहे हैं।
क्या बोले मैनेजर साहब?
मैनेजर साहब यही बोले हैं कि उसको आने दो, इसका नाम है इसका बैजनाथ को।
बैजनाथ आपका
मेरा मोहम्मद अंसारी नाम हुआ सर। हम लोग रांची जिला झारखंड से पथेरा ईटा पाथने के लिए आए हुए हैं यहाँ पर रावत भट्टा में।
के कहाँ पे?
ये मनवा चौकी से जाना पड़ता है हम लोग को अंदर।
अच्छा,
मामला यही है कि हम लोग 1 रुपया आदमी पैसा जो होता है ना, हम एडवांस पैसा 1 रुपया नहीं लिए हुए हैं।
हाँ हाँ,
कोई अगला आदमी को दे दिया है मैनेजर, पंकज नाम है मैनेजर का।
अच्छा
अब मैनेजर जो है पंकज दे दिया अगला पैसा, और वो पैसा कब दिया हम लोग कुछ नहीं जानते हैं।
अच्छा।
और वो पैसा भरपाई हम लोग को करने के लिए ज़बरदस्ती बोल रहा है, वहाँ पर बंधक बना लिया, जब तक पैसा वापस नहीं देगा।
कितने लोगों को वहाँ पे बंधक बना के रखा है?
हम लोग 11 आदमी हैं, हम लोग आए हुए हैं, कहा कि मेरा बाल बच्चा बीबी को हम लोग छोड़ के आए, वो लोग काम कर रही है वहाँ पर, इसीलिए हम लोग बोले हम लोग मनुआ चौकी जा रहे कह के निकले हुए हैं।
अच्छा
जब आ रहे थे तो वही बीच में हम लोग को मुंशी पूछ रहा था कि कहाँ जा रहे हो तुम लोग, तो हम लोग बोले कि मनुआ चौकी जा रहे कुछ काम से।
अच्छा।
बताया जाता है कि इन मजदूरों को बैजनाथ नामक ठेकेदार ने राउत ब्रिकफील्ड पर भेजा है। मजदूरों को यहां काम दिलाने के नाम पर उसने 25,000 रुपए ब्रिकफील्ड मैनेजर से हासिल कर वापस चला गया, जो अभी तक वापस नहीं आया। उधर मजदूरी न मिलने से मजदूर अपने घरों को पैसे नहीं भेज पा रहे हैं, जबकि उनके घरों से लगातार पैसे भेजे जाने के लिए कहा जा रहा है। भट्टे के ठेकेदार अयूब अंसारी ने eye india को क्या बताया, आप भी सुने।
मेरा नाम है अयूब अंसारी, मनीष रावत।
आज
मामला ये है कि कोई ठेकेदार हम लोग को ला के यहाँ फंसा दिया और वो बोल दिया कि पैसा अपने उठा के चला गया और हम लोग को कोई पैसा नहीं दिया।
ठीक है, ठेकेदार के बैजनाथ नाम है।
अच्छा।
बंधक किसी को परिवार को नहीं बनाया गया है, ठीक है। प्रॉब्लम यही है कि सबका बाल बच्चा वहाँ भूखा मर रहा है और यहाँ पैसा हम लोग को नहीं मिल दिया और लेके वो भाग गया है और ना पता है का ये है बकरापुर का रहने वाला। हम मैनेजर को बताएं, मैनेजर बोला कि ठीक है, जब तक बैजनाथ यहाँ भट्टे पर नहीं आएंगे आपको हम अभी जाने नहीं देंगे, अब उसको बुलाइए तभी हम आपको।
मैनेजर ने बोला है।
मैनेजर ने बोला। हम तो उसका घर गए लेने के लिए, वो बोलता है हम कोई कीमत पे नहीं जाएंगे भाई। इस चलते बोला कि देखिए पैसा काम कर रहा है, कोई और ले रहा है और पैसा मिल नहीं रहा है, खाना पीना के लिए दिक्कत होगा, वहाँ पे भेजना है पैसा, और एक पैसा नहीं है इन लोग के पास, तो क्या करेगा। यहाँ काम कर रहा है 11 लोग
झारखंड से।
करीब 15 दिनों से, रांची झारखंड।
जी।
मामले में रावत ब्रिकफील्ड के मैनेजर पंकज यादव ने बताया कि उनके भट्टे पर किसी को कोई दिक्कत नहीं है। बंधक बनाकर रखने वाली बात पूरी तरह से झूठ है। यदि किसी को हम बंधक बनाए होते तो वो बाहर कैसे आता। मामले में केवल रावत ब्रिकफील्ड का नाम बदनाम किया जा रहा है। फर्म के मालिक विधायक मनीष रावत हैं और उनकी केवल छवि को धूमिल किया जा रहा है। मैनेजर पंकज यादव ने eye india को क्या जानकारी दी, आप भी सुनिए।
मेरा नाम पंकज है, मैं रावत ब्रिक फील्ड का मैनेजर हूँ। एक्चुअली जो मज़दूरों के लिए कहा जा रहा है या जो लोग दिखाने का प्रयास कर रहे हैं, वो आप खुद ही आप लोग लेबरों मज़दूरों से ही पूछ के जानकारी कर सकते हैं कि उनके साथ कैसा व्यवहार हमारे यहाँ भट्टे पर हो रहा है। हमारे यहाँ भट्टे पे ना किसी लेबर को बंधक बनाया गया है, ना किसी को ऐसा कहा गया कि आप घर नहीं जा सकते, ना किसी को ऐसा कहा गया कि मैं आपका पैसा नहीं दूंगा। ये सारी बातें असत्य हैं। ये सिर्फ हम लोगों की छवि खराब करने का एक मात्र जरिया है। और मैं अभी आप लोगों ने लेबरों से भी बात की है और आप फिर भी बात कर सकते हैं। सारे लेबर हमारे पास जब से आए हैं लगातार काम कर रहे हैं। ये हमें लगता है 10, 12, 15 हज़ार ईंटें भी पात चुके हैं। और मैं सबसे बड़ी बात तो मैं ये कहना चाह रहा हूँ, अगर मैं किसी को बंधक बनाऊँगा तो महोदय वो आपको बैठ देने कैसे पहुँच जाएगा, चल के कैसे बैठ देने आएगा भाई? अगर वो बंधक था तो आप उसको हमारे कमरे में ढूंढते जहाँ बंद था, हमारे ऑफिस में ढूंढते बंद था, मैंने जहाँ उसको बंद कर रखा था। आप वो चीज़ दिखानी चाहिए थी कि इस कमरे में ये लेबरों को बंद कर रखा गया है, इस फलां भट्टे के लोग बंद हैं, इसने बंद कर रखा है। ऐसा तो कुछ है नहीं। अपने वो मड़ैया में रह रहे हैं जहाँ उनका घर अपना बनाया, जहाँ वहीं फड़ में खाना खा रहे हैं। अभी मैं भी आप लोग आए हैं, अभी आप लेबरों से बात कर लेना, इनसे भी जानकारी कर लेना कि ये भट्टे पे हैं, क्या इनको किसी ने अपशब्द कहा है, किसी ने गाली दी है, किसी ने मारा है, या किसी ने इनको बंधक बनाया, या किसी ने ये कहा हो कि आप घर नहीं जा सकते। हाँ, मामला ये कि ये मुझे मेरे संज्ञान में आज आया है कि एक ठेकेदार था बैजनाथ रावत, ये बकरापुर के रहने वाले हैं। उन्होंने भट्टे से आके 25,000 रुपये उठाए किराए के नाम पे कि मुझे 25,000 रुपये किराया दे दीजिए, मैं लेबर आपके भट्टे भेजूंगा। मैंने उनको 25,000 रुपये दे दिया कि आप भट्टे पे लेबर हमारे दीजिए।
फिर क्या हुआ, मैं जो हमारे यहाँ लेबर काम कर रहे हैं, मैं इन लोगों को नहीं जानता, ये रहने वाले शायद झारखंड रांची के हैं, मेरा इनसे कभी कोई संपर्क नहीं रहा। आज जब ये हमारे भट्ठे पाए तब मैं इनको जान पाया कि ये कहाँ के रहने वाले। जब मैंने इनसे पूछा तो बैजनाथ ने इनको मेरे भट्ठे पे भेज दिया कि आप वहाँ रावत ब्रिक फील्ड पे जाइए। अच्छा, रावत ब्रिक फील्ड पे ये लेबर आ गई, ये अपना काम करने लगे बेचारे। हमारे भट्ठे से जो पैसा लेके गया वो इन लेबरों के नाम पे वो लेके चला गया बैजनाथ। बैजनाथ ने इन लेबरों को पैसा नहीं दिया। इन लेबरों को जब पैसा नहीं मिला, ये बेचारे अपने घर पैसा नहीं भेज पा रहे हैं। अच्छा, ये लेबर हमसे ये कह रहे हैं कि मुझे पैसा दिया जाए, तो मैंने इनसे ये बात कही कि भाई जो ठेकेदार है, जो मेन आदमी है, जिसको भट्ठे से पैसा मिला है, फर्म ने जिसको पैसा दिया है, वो आदमी आ जाए, जो पैसा बताएगा मैं दे दूँगा, क्योंकि मैं आपको तो जानता नहीं हूँ भाई, मैं रांची में तो कभी गया नहीं, ना मेरा आपसे कोई मतलब है, ना मेरा आपसे कोई संबंध है। हाँ, हमारे भट्ठे पर आप काम कर रहे हैं, अगर भट्ठे पर आपको कोई परेशान करेगा, किसी बात की कोई समस्या होगी, खाने पीने की कोई दिक्कत होगी या रहने की कोई समस्या होगी, उसका जिम्मेदार मैं हूँ। लेकिन जो ठेकेदार आएगा, अब ये नहीं पता है मुझे कि ठेकेदार से आपने कितना एडवांस लिया है, वो तो वही बता पाएगा कि आपको उसने एडवांस दिया है कि नहीं दिया। तो मैंने इनसे ये बात कही कि आप भट्ठे पर उसको बुला लिया जाए, वो ठेकेदार आ जाए, वो जो कहेगा कि आपको पैसा देना है मैं आपको पैसा दे दूंगा। अगर वो कहेगा कि पैसा मैंने दे दिया है तो फिर आपको मिल गया होगा। ये रहा मामला, ये घटना है।
eye india के लिए सिधौली देहात से राजन भार्गव की रिपोर्ट।
खबर आपकी, नजर हमारी। देखते रहिए eye India.